दोस्तो नेचर ने अपने अंदर राजे कई सानी रहसे समेट रखे हैं जिसे आज भी दुनिया के सामने आना बाकी है जहां एक तरफ मनुस्य अपना जीवन एक अच्छे ढ़न से बिताने के लिए संगर्स करता रहता है वही दूसी तरफ कुद्रत में रहने वाले जीव भी अपना जीवन बिताने के लिए संगर्स करते रहते हैं जिसके वज़े से वहाँ पर रहने वाले जीवों का आमना सामना होता ही रहता है बाग दुनिया के सबसे ज़्यादा खतरनाक और ताकतवर जानवरों में से एक है जिसके सामने बड़े से बड़े जानवर भी टिक नहीं पाते ये अकसर अकेले ही रहना पसंद करते हैं और इंसानों पर भी हमला कर देते हैं वही दूसरी और सान सवाव से दिखने वाले हाती भी काफी ज़्यादा खतरनाक और ताकतवर होते हैं इन्हें गुस्ता आने पर ये पूरे जंगल में तवाई मचा देते हैं तो दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम इन दोनों जानवरों को कमपेर करके ये बताने वाले हैं कि इन दोनों जानवरों में कोन सबसे ज़्यादा ताकतवर है इसलिए इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखना लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नई है तो चैनल को जल्दी सा सब्सक्राइब करके बगल वाला बैल आइकन ओन कर दे क्यूंकि आप देख रहे हैं ग्रेट इन्वार्मेंट जहां आपको ऐसी वीडियोस मिलती ही रहीगी दोस्तो बाग विल्लियो की सबसे बड़ी परजाती है ये एक मासाहरी जीव है जो मुखे रूप से हीरन और जंगली सूरों का सिकार करता है ये अपने जीवन में अकेले ही रहना पसंद करता है एक बाग के पास सक्तिसाली अंग, मस्कलर बोडी, एक बड़ा सिर और एक पूछ होता है जो उसके सरीर की लंबाई की लगबग आदा होता है इनका नारंगी रंग इन्हें वनस्पतियों में छुपने में मदद करता है जिसे कई जानवर दोका खा जाते हैं और बागों का सिकार हो जाते है, बाग एक खतरनाक और ताकतवर जीव है ये बात तो आप जानते ही होंगे बाग अपने इलाकों को सुरक्षित करने के लिए दूसरे बागों तक पर हमला कर देते हैं ये अकसर इंसानों पर भी हमला करते हैं जिसके लिए बाग पुरी दुनिया भर में मसूर है वहीं दूसरी और हाती एक विशाल सरीर वाला दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है जिसका अंदाजा आप इससे लगा सकते है कि एक हाती अपने सूंड से पेडों तक को खार सकता है आज धरती पर हातीयों की केवल दो ही परजातिया पाई जाती है अफरेकी हाती और एसियाई हाती हातीयों के सरीर में इनका सूंड एक महतपुण भूमी का दिवाता है इनका सूंड सास लेने, मुँ में खाना और पानी लाने और चीजों को पकड़ने में मदद करता है वैसे तो हाती अकसर सांती रहते है और पूरे दिनवर खाना खाते है परन्तु जब ये गुस्से में आते है तब पूरे जंगल में तवाई मचा देते है एक ACI हाती का वजन लगबग 4000 किलो तथा एक अफरेकी हाती का वजन लगबग 6000 किलो के आसपास होता है आम तोर पर बाग और हाती आपस में उलस्ते नहीं है बाग अकसर छोटे और कंजोर जानवरों को ही अपना सिकार बनाता है परन्तु ये हातीयों पर भी कवई कवार हमला कर देता है वहीं दूसरी और हाती अकसर अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए बागों को खदेर देते हैं इन दोनों को कंपेर करने पर ये पता चलता है कि इन दोनों जानवरों में हाती सबसे ज़्यादा खतरनाक और ताकतवर सावित होगा पर उसका ये मतलब नहीं कि बाग ताकतवर नहीं है आपको क्या लगता है नीचे कमेंट वॉक्स में लिखकर जरूर बताइए अगर आपने हमें अभी तक फेस्बूक, ट्यूट, इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाकर फॉलो कर लिजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है उमीद दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक सेर कमेंट जरूर कर दे और हाँ आगे अज़ी वीडियो देखने के लिए अभी हमारी चैनल ग्रेट इनवार्मेंट को सब्सक्राइब करके बगल वाला बेल आइकन ओन कर दे मिलते हैं अगले वीडियो में